स्टूडेंट्स, इस video में मैं आपको थर्मोडायनामिक Systems and Surroundings के बारे में पाँच मिनट के अंदर समझा दूँगा और मैं storytelling के थ्रू समझाऊँगा आपको बहुत ही सरल भाषा में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। आपके दोस्त होंगे और आप शायद कभी कैंपिंग पे गए होंगे, अगर ना भी गए होंगे तो भी मैं आपको बताता हूँ कि जब हम कैंपिंग के जा, पे जाते हैं दोस्तों के साथ तो हो सकता है कि हम जंगल में जाएँ और हम आठ दस दोस्त एक साथ जाते हैं जंगल में कैंपिंग करने, और रात को हम क्या करते हैं, हम करते हैं बोन फायर। हम एक साथ लकड़ी कलेक्ट करते हैं और फिर क्या करते हैं, लकड़ी में आग लगाते हैं। ठंड का महीना होता है, लकड़ी में आग लगाते हैं और चारों तरफ से उस अलाव को घेर लेते हैं, आग लगा के चारों तरफ से घेर लेते हैं और आग सेकते हैं और मजे करते हैं, गाना गाते हैं, डांस करते हैं, एक दूसरे के साथ मजाक करते हैं, शेयर करते हैं, मस्ती करते हैं, राइट। तो इसी से मैं आपको समझाऊँगा कि थर्मोडायनामिक सिस्टम क्या है। मान लो कि आपने लकड़ी कलेक्ट किया और आग लगा दिया और फिर चारों तरफ से आप सारे दोस्त एक साथ एक साथ इकट्ठे हो गए इस तरह से, और फिर आप एंजॉय कर रहे हैं। तो इसमें क्या है, आपने जो लकड़ी जलाया है तो वो एक थर्मोडायनामिक सिस्टम बन गया है। और जब आपने उसको चारों तरफ से घेर लिया है, चारों तरफ से आप जब बैठ गए हैं सारे दोस्त, तो आपने एक बाउंड्री क्रिएट कर दिया है, राइट। तो वो बाउंड्री क्या हो गया, वो सिस्टम का बाउंड्री हो गया। तो थर्मोडायनामिक सिस्टम क्या होता है? थर्मोडायनामिक सिस्टम होता है कि ऐसा कोई चीज जिस पे आप फोकस कर रहे हैं। इस चीज में, इस कहानी में आप किस चीज पे फोकस कर रहे हैं? आप फोकस कर रहे हैं कि आपने एक अलाव जलाया, लकड़ी कलेक्ट किए, तो उस पर फोकस कर रहे हैं, तो वो एक थर्मोडायनामिक सिस्टम है। और आपने क्या किया, आपने एक बाउंड्री बना लिया, राइट। आपने बाउंड्री बना लिया, आप चारों तरफ से एक साथ उस आग को घेर लिए और चारों तरफ से ऐसे करके गोला लगा के बैठ गए, तो वो क्या हो गया, एक बाउंड्री हो गया। तो यही है सिस्टम और यही है बाउंड्री। और उसके बाहर जो दुनिया है, उसके बाहर जो जंगल है, वो क्या है, surrounding है। तो चलिए आपको हम समझाते हैं अब कि सिस्टम और surrounding क्या है। तो अगर आपने मैकेनिक्स पढ़ा होगा physics में, तो आप सबसे पहले क्या करते हैं, अगर आपको कुछ भी करना होता है तो सबसे पहले आप एक फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, राइट। कि मान लीजिए कि ये फ्री बॉडी डायग्राम है किसी ऑब्जेक्ट का, ये है मास और इसका एक्सेलरेशन है ए, और सपोज इस पे एक फ्रिक्शन लग रहा है स्मॉल एफ, तो आप इस तरह से फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं और फिर क्या करते हैं, उस पे आप न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन लगाते हैं मैकेनिक्स में, अगर आपको कुछ भी करना होता है तो। इसी तरह से अगर आप thermodynamics में कुछ भी एनालिसिस करना चाहते हैं तो आपको एक सिस्टम डिफाइन करना होता है। So system in thermodynamics is analogous to free body diagram in mechanics. दोनों एक जैसे चीज है। अगर आपको कोई भी एनालिसिस करना है तो आपको फ्री बॉडी डायग्राम बनाना ही है। इसी तरह से आपको कोई भी एनालिसिस करना है तो आपको सिस्टम बनाना ही बनाना है। तो चलिए ड्रॉ करते हैं एक थर्मोडायनामिक सिस्टम, राइट। तो किसी भी सिस्टम के लिए दो चीज की जरूरत होती है thermodynamics में। सिस्टम में सबसे पहला रिक्वायरमेंट है कि उसमें कोई मैटर होना चाहिए। जैसे कि मैंने कहा कि लकड़ी है और उसमें आग लग गया तो उसमें क्या है, मैटर है। तो सिस्टम में मैटर होना ही चाहिए, बिना मैटर के सिस्टम डिफाइन नहीं होता। और सेकेंड रिक्वायरमेंट क्या है कि एक बाउंड्री होना चाहिए जो सिस्टम को पूरी तरह से सराउंड करता है और उसको surrounding से अलग करता है। तो ये आपका हो गया boundary. So boundary plus matter will make a thermodynamic system. Boundary और मैटर जो मटेरियल है वो एक थर्मोडायनामिक सिस्टम बनाएगा और उसके बाहर जो भी होगा बाउंड्री के बाहर वो surrounding होगा, राइट। तो सिस्टम के बाहर जो कुछ भी हो गया वो surrounding हो गया। और सिस्टम और surrounding क्या करेंगे, वो इंटरैक्ट करेंगे। उस दोनों के बीच मास का एक्सचेंज हो सकता है। जैसे कि मान लो कि हवा बह के आ गई और हवा से ही तो अलाव जल रहा है, आग कैसे जल रही है, हवा से जल रही है, तो मास आया कि नहीं आया, तो मास का एक्सचेंज होगा। उसी तरह से जलने के बाद क्या होगा, धुआँ बाहर निकलेगा, बाउंड्री से बाहर निकलेगा, तो वहाँ भी हुआ। और एनर्जी का भी एक्सचेंज होगा, जो हीट प्रोड्यूस होगा जलने के बाद वो भी बाहर जाएगा, अगल बगल के जो एनवायरनमेंट है उसको भी गर्म रखेगा, तो वहाँ पे एनर्जी। तो सिस्टम और surrounding जो है वो दो तरह से इंटरेक्ट करते हैं। पहला है मास इंटरेक्शन और दूसरा है एनर्जी इंटरेक्शन। दोनों के बीच मास का आदान प्रदान हो सकता है और एनर्जी का भी आदान प्रदान हो सकता है। So this is about system and surrounding. And system plus surrounding जब आप दोनों को मिला देते हैं तो thermodynamics में उसको कहते हैं यूनिवर्स। रियल लाइफ में यूनिवर्स क्या है, इनफाइनाइट है, लेकिन thermodynamics में यूनिवर्स सिस्टम प्लस surrounding हो गया। तो जैसे मान लो कि आप बोन फायर करने जंगल गए तो वहाँ पे आपने अलाव जला लिया तो वो सिस्टम हो गया, और एक आपने घेरा बना लिया तो वो उसका बाउंड्री हो गया, और उसके बाहर जो भी है वो surrounding हो गया, जिसके साथ सिस्टम और surrounding एक साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं by means of mass exchange and energy exchange. तो इसके एग्जाम्पल्स बहुत सारे हो सकते हैं।
जैसे कि कार इंजन, कार इंजन भी क्या है? थर्मोडायनामिक सिस्टम है। हमारा बॉडी भी थर्मोडायनामिक सिस्टम है, फिर रेफ्रिजरेटर भी थर्मोडायनामिक सिस्टम है, फोन भी थर्मोडायनामिक सिस्टम है, एसी भी थर्मोडायनामिक सिस्टम है, वाटर बॉटल भी थर्मोडायनामिक सिस्टम है। थर्मोडायनामिक सिस्टम कुछ भी हो सकता है, ये पेन भी थर्मोडायनामिक सिस्टम है। So this is all about thermodynamic system and surroundings. तो आपको अगर मेरा video अच्छा लगा तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस video को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों से आप इस video को शेयर।
Something went wrong. Please try.